मोदी सरकार के तीसरे कार्यकाल में बीजेपी के अध्यक्ष जेपी नड्डा ने कैबिनेट मंत्री के रूप में शपथ लेकर मोदी सरकार का हिस्सा बन गए। मोदी सरकार की नई मंत्रिपरिषद के गठन के साथ ही बीजेपी संगठन में बदलाव की नींव भी रख दी गई। जेपी नड्डा के मंत्रिमंडल में शामिल होने के साथ ही अब बीजेपी को नए अध्यक्ष की तलाश भी करनी होगी। ऐसे में सवाल उठता है कि बीजेपी की कमान अब किसे मिलेगी और कौन पार्टी का नया चेहरा होगा, कौन बीजेपी का बॉस होगा। मोदी सरकार में कौन कौन कब कब अध्यक्ष रहा, पहले ये समझ लेते हैं, उसके बाद आपको बताएंगे कि किन नामों को लेकर चर्चा है। 2014 में राजनाथ सिंह बीजेपी अध्यक्ष बने। लोकसभा चुनाव में जीत के बाद वह केंद्र में मंत्री बने। इसके बाद बीजेपी संगठन में बदलाव हुआ और अमित शाह को पार्टी की कमान सौंप दी गई। अमित शाह के बीजेपी अध्यक्ष रहते हुए 2019 में लोकसभा चुनाव हुए थे। जीत के बाद अमित शाह Modi Cabinet का हिस्सा बन गए। अमित शाह के बाद बीजेपी की कमान जेपी नड्डा ने संभाली। नड्डा ने बीजेपी के नड्डा के बीजेपी अध्यक्ष के तौर पर कार्यकाल जनवरी 2023 में पूरा हो गया था, लेकिन लोकसभा चुनाव को देखते हुए जून 2024 तक उनका कार्यकाल बढ़ा दिया गया। अब जेपी नड्डा कैबिनेट में शामिल हो गए हैं। ऐसे में अध्यक्ष पद भी खाली हो चुका है। देश में एनडीए की तीसरी बार सरकार बनने के बाद Narendra Modi ने तीसरी बार पीएम पद की शपथ ली है। इसी के साथ राजनाथ सिंह, अमित शाह, निर्मला सीतारमन और नितिन गडकरी के नाम भी केंद्रीय मंत्रियों में शामिल हो गए। इस बीच मंत्रिमंडल में शामिल होने वाला एक बड़ा नाम जेपी नड्डा का भी है। अभी तक वह बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं और कुछ दिनों तक अभी भी रहेंगे। ऐसे में बीजेपी का नया बॉस कौन होगा, सबसे ज्यादा चर्चा इसी को लेकर है। मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान और पार्टी के दिग्गज नेता भूपेंद्र यादव जैसे नेताओं के नाम की पहले खूब चर्चा हो रही थी, लेकिन इन सभी नेताओं को केंद्रीय मंत्रिमंडल में जगह मिल गई है। ऐसे में इनके नामों पर भी विराम लग गया। हालांकि दो और नाम की चर्चा खूब हो रही है और दोनों ही मोदी शाह के भरोसेमंद माने जाते हैं और, और पार्टी के अभिन्न सदस्य भी रहे हैं। संगठन के कामकाज को भी लंबे समय से देख रहे हैं। ये पार्टी के महासचिव विनोद तावड़े और यूपी के बाद कई राज्यों के चुनाव प्रभारी रह चुके सुनील बंसल का नाम है। आपको ये भी बता दें कि पार्टी के महासचिव विनोद तावड़े और सुनील बंसल की बात करें तो जिन्हें अध्यक्ष पद के लिए सबसे मजबूत दावेदार माना जा रहा है। तावड़े पहले मोदी सरकार में राज्य मंत्री थे, महाराष्ट्र से आते हैं, फिर उन्हें पार्टी में संगठन में लाया गया और वह बिहार के प्रभारी भी रह चुके हैं, कई और भूमिकाओं में काम कर चुके हैं। वहीं सुनील बंसल एक जमाने में उत्तर प्रदेश में बीजेपी के ताकतवर प्रभारी थे।
तब कहा जाता था कि यूपी में टिकट बंटवारे से लेकर पर्दे के पीछे तमाम ऑपरेशनों में उनका हाथ होता था। उन्हें Narendra Modi और अमित शाह खास तौर पर यूपी में लेकर आए थे। इसके बाद उन्हें बंगाल और अन्य राज्यों की जिम्मेदारी भी सौंप दी गई। वहां से जहां संगठन के कामों में वो माहिर हुए, बल्कि संगठन को भी बखूबी संभालने का अनुभव भी उनके पास है। हालांकि यूपी में उनका रहना पार्टी में कई दिग्गज नेताओं को चुभता भी रहा। सुनील बंसल जब यूपी के प्रभारी थे तब उनके काम की काफी चर्चा हुई थी। यूपी के बाद बंसल को पश्चिम बंगाल, ओडिशा, तेलंगाना का प्रभारी भी बनाया गया। लोकसभा चुनाव के दौरान बंसल ने पूरे देश भर में कॉल सेंटरों को भी संभाला, फीडबैक एकत्र किया और फिर जमीन पर पार्टी कार्यकर्ताओं को प्रेरित किया। बंसल ने बीजेपी के शीर्ष नेतृत्व का विश्वास जीता और पार्टी मामलों को सावधानी पूर्वक संभालने का हुनर भी उनके पास है। वैसे ये कहना चाहिए कि इसी महीने के आखिरी तक बीजेपी अपने नए अध्यक्ष को चुन लेगी। इसमें आगामी चुनाव के साथ पार्टी को फिर नए तरीके से तैयार करने की जिम्मेदारी भी होगी। क्योंकि 2024 के लोकसभा चुनाव में बीजेपी को उम्मीद के मुताबिक सीटें नहीं मिली है, लिहाजा इस बार पार्टी संगठन में व्यापक बदलाव की भी उम्मीद की जा रही है। लेकिन क्या कुछ बदलाव होगा ये तो बाद में ही पता चलेगा। लेकिन अंत में आपको बताते हैं कि बीजेपी के अभी के जो वर्तमान के अध्यक्ष हैं और अब कैबिनेट मंत्री बने हैं JP Nadda. JP Nadda कौन है, उनका राजनीतिक सफर क्या रहा है? Jagat Prakash Nadda इनका पूरा नाम है, पेशे से एक वकील भी हैं। 20 जनवरी 2020 से बीजेपी के अध्यक्ष के रूप में कार्यरत हैं और इससे पहले वह जून 2019 से जनवरी 2020 तक बीजेपी के कार्यकारी अध्यक्ष थे। नड्डा पूर्व केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री और हिमाचल प्रदेश से राज्यसभा के सदस्य और बीजेपी के संसदीय बोर्ड सचिव भी रह चुके हैं। वह हिमाचल प्रदेश सरकार में मंत्री भी थे। नड्डा का जन्म 2 दिसंबर 1960 को बिहार के राजधानी पटना में हुआ और उनके पिता नारायण लाल नड्डा, मां कृष्ण नड्डा थीं और एक ब्राह्मण परिवार से JP Nadda ताल्लुक रखते हैं। JP Nadda की शिक्षा सेंट जेवियर स्कूल पटना में ही हुई है। इसके बाद उन्होंने बीए पटना कॉलेज से किया। पटना विश्वविद्यालय से उन्होंने पढ़ाई की और बाद में उन्होंने लॉ की भी डिग्री ली। हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय से शिमला से एलएलबी भी किया और नड्डा ने 11 दिसंबर 1991 को मलिका नड्डा से शादी की। उनके दो बेटे हैं। उनके सास जयश्री बनर्जी 1999 में लोकसभा के लिए चुनी गई। नड्डा पहली बार उन्नीस सौ तिरानवे और उन्नीस सौ अंठानवे में जब चुनाव हुआ तो उस चुनाव में बिलासपुर से हिमाचल प्रदेश विधानसभा के लिए चुने गए थे। अपने पहले कार्यकाल के दौरान उन्होंने उन्नीस सौ चौरासी से उन्नीस सौ अंठानवे तक हिमाचल प्रदेश विधानसभा में अपने पार्टी समूह के नेता के रूप में काम किया।
वह अपने दूसरे कार्यकाल के दौरान स्वास्थ्य और परिवार कल्याण और संसदीय मामलों के मंत्री भी रहे हैं। प्रेम कुमार धूमल की जब सरकार बनी तो उनके सरकार बनने के बाद उन्होंने 2008 से 2010 तक वन, पर्यावरण, विज्ञान के लिए जिम्मेदार कैबिनेट मंत्री के रूप में नड्डा को अपनी मंत्रिमंडल में शामिल भी किया गया प्रेम कुमार धूमल के जरिए। 2012 में भारतीय संसद के ऊपरी सदन राज्यसभा के लिए चुने गए वो। 2014 में कैबिनेट फेरबदल के दौरान प्रधानमंत्री Narendra Modi ने नड्डा को स्वास्थ्य मंत्रालय दिया। नड्डा को जून 2019 में बीजेपी के राष्ट्रीय कार्यकारी अध्यक्ष के रूप में चुना गया और अभी भी वो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। अब बीजेपी में राष्ट्रीय अध्यक्ष के पद खाली हो रही है, ऐसे में नामों को लेकर चर्चा है और ये भी उलझने हैं कि आखिर बीजेपी का नया बॉस कौन होगा। आने वाले समय में ये भी तय हो जाएगा कि आखिर बीजेपी का नया बॉस कौन। तब तक आप देखते रहिए News Tak.